तो और मेरी पैरे भाईलो क्या हल जाले गाईज आई हो पापसी लोग बढ़ी आउंगे मज़े में होंगे फुल मस्ती करऊंगे सुगाईज गेम के अंदर एक और नया इंक्यूवेटर आ चुक है और सबसे मज़े की बात आप सुभी को पताता हूँ सबसे पहले तो आप लोग यह दो कितना जादा धासू बंडल है दूसरी चीज की से निकालने के लिए आपको सिंपली एक रूबी टोकन और तीन इवॉलिशन स्टोन की ही जरुवत परने वाली है और अपने पास 17 इवॉलिशन स्टोन है और रूबी टोकन ओली वन चाही आप लोग खुद ही देखो यार हम लोग पांच लागे कितने जादा करीवे कितने जादा सो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड आप लोग देख पर यहां पर अपने पास 312 डाइमंड से एंड हा गाईज आज की स्वाली वीडो के अंदर हम वन स्पिन ट देखते हैं ख्या अकुश निकलता है ओके, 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 ओके ओके ओओ भाई साहब यहां पर अनली एक 사्पिन के अंदर अली यहां बहु टोकन मिल चुका है भाई iç लिटर लिटरल विस्वास न लीए और आप लोग खुदी देखो जैसे इवेंट आता है वैसे ही आप निकालने के लिए आजाओ यानि कि अगर चार बज़े इवेंट आता है तो चार बज़े ही निकाल लो एंड ये मैं अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो चार बज रहा है चार बज के चार मीनट हो रहा है तो समझ रहा है सुबह के चार बज रहा है तो आप लोग समझ लो कि अभी जस्ट इभेंट आया और मैंने स्पिन कर दिया और ओनली 40 डाइमंड के अंदर निकल सो फटा बट से ऐसा करते हैं कि इसे हम लोग एक्सचेंज कर लेते हैं और देखो गाई ये वाले जो सूट था ये भी मुझे बहुत ही जादा ओसम लगा और जैसे ही इवेंट आया वैसे मैं सोचा कि भाई कैसे भी कर किसे निकालना है बट भाई यहां पर ओनली वन स्पि बंडल जो कि आप लोग देखी पारो एंड फटा फट से इसे ओपन करते हैं यहां पर मैंने इसे ओपन कर दिया फटा फट से एक्यूप कर लेते हैं आपको इसलिए बोल्राव चैनल को सब्सक्राइब करके रखो क्योंकि गेम के अंदर इससे भी जादा बड़ी इवेंट आने वाली आप सभी को पता है कि हॉल आफ इलाइट का इवेंट आने वाले जिसमें से ज़ाए वन से बाकि उड़ इलाइड पाससे रहेंगे मतलब जितने भी आपको चैनल को關係 करना है तभी तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगी सो फटावर्जे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ला अपनी जो पाँच लाग की फैमली वो भी कम्पलीट हो जाएगी और आप लोग को इन्फोर्मेशन भी मिल जाएगी हौल आफ इलाइट के इवेंट के बारे में एंड साथी साथ बुया पास भी आने वाले आप सभी को पता है बागी देखो गाईज इसके अंदर एक मेल वाला बंडल ही सबसे मस्त वाला है फिमेल वाली बंडल में यूज करता नहीं इसलिए मैं इसे निकालूँगा नहीं बाकी आप लोग कॉमेंट करके बताना कि ये वाला बंडल आप लोग को कैसा लगा मुझे तो यार एकदम धासू लगा लिटरली बहुत ही जादा धासू आप लोग कॉमेंट करके जरूर से बताना तो चलो गाई जर मिलते हैं नेक्स्ट वीडो को साथ तब तक के लिए ब क्यार